हेलो चिल्रन, इन दिस वीडियो वी विल कंटिन्यू चैप्टर नीना एंड द बेबी स्पैरोज फ्रॉम पेज नमबर 16 इससे पहले वाली वीडियो में हमने पढ़ा कि जो नीना थी वो शादी में नहीं जाना चाहती थी जब ममा उसको शॉपिंग कराने लेके गई तो वो हर चीज के लिए मना कर रही थी कि उसे ड्रेस भी नहीं चाहिए उसे शूज भी नहीं चाहिए और जब ममा ने पूछा कि वो ऐसा क्यों कर रही है तो उसने बोला कि वो शादी में नहीं जाना चाहती अब मम्मा बोलती है बट वाई जो उसकी मम्मा है उसकी मम्मा उससे पूछती है बट वाई लेकिन क्यूं? क्यूं तुम्हें शादी में नहीं जाना? नीना said nothing नीना कुछ नहीं बोलती Instead, two big tears roll down her cheeks और कुछ बोलने की बजाए वो रोन लगती है और दो बड़े बड़े आसूं उसके गाल पर आ जाते हैं Tears का मतलब होता है आसूं Mother put her arms around नीना Don't cry my pet She said Why don't you tell me? What's bothering you? फिर उसकी मम्मी जो होती है वो नीना से कहती है कि बेटा रो मत और मुझे बताओ कि ऐसी क्या चीज है जो तुम्हे परिशान कर रही है Bother का मतलब परिशान करना More tears roll down नीना से चीख नीना और जादा रोने लगती है Mother She said वो कहती है There is a sparrow's nest on the bookshelf in my room And there are two baby sparrow's in the nest नीना कहती है जो मेरा कमरा है न जो उसका room है उसमें जो उसका bookshelf है जहां पे हम अपने किताबे रखते हैं उस पर एक sparrow का nest है जो sparrow होती है गोरईया उसका घोसला है And there are two baby sparrow's in the nest और उस घोसले में दो baby sparrow's है चुटी चुटी baby sparrow's आपको यहां पिच्चर में दिख रही होगी न बच्चो देखो बच्चो यहां पे आपको दिख रहे है चुटे चुटे baby sparrow's यह वही baby sparrow's है जिनकी बात नहीं न कर रही थी I see sad mother तो मुमी कहती है ओ अच्छा अब मुझे समझ आया They are just beginning to get their feathers And growing up makes them so hungry All day long they cry cheap cheap asking for food फिर वो कहती है कि जो baby sparrow's है न वो बड़े हो रहे है And they are just beginning to get their feathers और उनके अभी-अभी feathers आने शुरू हुए है And growing up makes them so hungry और क्योंकि वो बड़े हो रहे है तो इस वज़े से उन्हें पहुत भूख लगती है और वो पूरे दिन खाना मांगते रहते है I see, said mother जो उसकी मम्मी होती है वो कहती है अच्छा मैं समझ गई If we go, the whole place will be locked And how will papa and mama sparrow's feed their babies फिर नीना कहती है If we go, अगर हम चले जाएंगे The whole place will be locked तो जो पूरा घर है ना हमारा वो तो बंद हो जाएगा And how will papa and mama sparrow's feed their baby और फिर जो mama और papa sparrow's है वो baby sparrow's हो खाना कैसे खिलाएंगे तो बच्चो अब आपको समझ आया कि जो नीना थी वो क्यों रो रही थी और क्यों वो शादी में नहीं जाना चाहती थी क्योंकि उसे किसकी चिंता हो रही थी उसे baby sparrow's की चिंता हो रही थी कि वो उन्हें खाना कैसे मिलेगा अब नीना की ममी इस बात का क्या solution निकालेंगी यह हम इस वीडियो के next part में पढ़ेंगे